Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्त, आज के वीडियो में मैं average का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाला हूं। तो मैं तीन चार क्वेश्चन लेकर आया हूं average का, जो कि मोस्ट रिपीटेड है और भारी भी है, मतलब HARD क्वेश्चन जिसको बोल सकते हैं हम। क्या आपसे ये क्वेश्चन हुआ? टेक्स्ट बुक पे मैंने देखा मात्र आठ परसेंट लड़कों ने इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन किया है। तो देखिए, करते हैं इस क्वेश्चन को, क्या कर पाए। पॉज करिए वीडियो को, कोशिश करिए, मुझे पूर्ण विश्वास है आपसे नहीं हुआ होगा। चलिए तो करते हैं। क्वेश्चंस है, the average weight of students of section A and B having 40 students each is 45.5 and 44.2। मतलब ए बी दो सेक्शन है, दोनों में 40-40 विद्यार्थी है। पहला सेक्शन का average है 45.5 और दूसरा सेक्शन का average है 44.2। तो 48.75 किलोग्राम औसत वाले सेक्शन ए के दो छात्र को बी में दे दिया गया, मतलब ए का दो छात्र बी में चला जाता है जिसका average वेट इतना है। और बोल रहा है दो छात्र जो है ए में फिर से बी से आ जाता है, तो औसत दोनों का बराबर हो जाता है। मेरा मोटिव ये है कि average दोनों का बराबर होना चाहिए, मतलब आने के बाद दो स्टूडेंट इधर से भेज दिए उधर, दो स्टूडेंट उधर से बुला लिए इधर, average बराबर हो गया। तो पूछ रहा है जो बी से जो ए में आया है उस छात्र का average वेट, तो हमको average को बराबर करना है। अभी जो हम देख रहे हैं ए का जो average है 45.5 है, 45.5 है, और बी का average जो है 44.2 है। तो बताइए ए का average कितना ज़्यादा है? तो दोनों को घटा के देखते हैं, तो घटाएंगे तो 1.3 जो है average ज़्यादा है। average यदि 1.3 ज़्यादा है तो सम कितना ज़्यादा होगा? तो टोटल 40 विद्यार्थी है, 40 से गुना करते हैं तो बावन, तेरह चौके बावन, बावन सम ज़्यादा है। हम ये कह सकते हैं ए का टोटल सम निकाले, बी का टोटल सम निकाले, जोड़ निकाले कहने का मतलब, तो ए में बावन के जी वेट जो है ज़्यादा है, क्योंकि ए का average ज़्यादा है, तो ए में बावन किलो वेट ज़्यादा है। आप गुना भी कर सकते हैं, चालीस गुना पैंतालीस, पैंतालीस पॉइंट पाँच, चालीस गुना चौवालीस पॉइंट दो, तो और दोनों को घटा भी सकते हैं, तो बावन के जी ज़्यादा आएगा। ए का वजन जो है बी से बावन के जी ज़्यादा आएगा। तो हमको average यदि बराबर करना है तो बावन के जी यदि ए को एक्स्ट्रा है तो हम छब्बीस इसमें छोड़ देते हैं, छब्बीस के जी हमको भेजना चाहिए था बी में। बी में कितना भेज देंगे? छब्बीस के जी, तो average वेट दोनों का क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा। लेकिन जो है ए से जो है बी में जो भेजे हैं हम, तो छब्बीस नहीं भेजे हैं, कितना भेजे हैं? तो अड़तालीस पॉइंट पचहत्तर के जी वजन वाले सेक्शन ए के दो छात्र को बी में भेज दिए, मतलब अड़तालीस पॉइंट पचहत्तर के जी छात्र का वजन वाला दो छात्र को भेजे, तो दोनों को गुना करते हैं, अड़तालीस दूना छियानवे, एक संतानवे पॉइंट पाँच, संतानवे पॉइंट पाँच, हम देख रहे हैं संतानवे पॉइंट पाँच वजन वाले भेज दिए हैं, मतलब हम एक्स्ट्रा भेज दिए। छब्बीस भेजते तो average बराबर हो जाता, लेकिन हम भेज कितना दिए? संतानवे पॉइंट पाँच भेज दिए, तो कितना ज़्यादा भेज दिए। तो इसमें से छब्बीस को घटाएंगे, इसमें से छब्बीस को घटाएंगे तो कितना आएगा? पॉइंट पाँच लिखते हैं, सात में छः गया एक और नौ में सात गया दो, मतलब हमको इकहत्तर के जी एक्स्ट्रा भेज दिए। इकहत्तर के जी जब एक्स्ट्रा भेज दिए बी को, तो इकहत्तर के जी ही हमको बी से ए में लाना होगा, जिससे average बराबर हो जाएगा। तो बी से ए में कितना ज़्यादा लाएंगे, इकहत्तर पॉइंट पाँच के जी लाएंगे। कितना स्टूडेंट को लाए हैं, दो स्टूडेंट को, तो इसको भागा देंगे तो पैंतीस दो तिया छः, दो पंच दस, एक बचा दो सौ चौदह, दो पंच दस, सही पैंतीस पॉइंट सात पाँच, और यही पैंतीस पॉइंट सात पाँच ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये स्मार्ट सॉल्यूशन जो आपको नहीं आता होगा, ये गारंटी है। आप इस क्वेश्चन को कहीं और तरीका से करते होंगे, मैंने आपको सबसे बेस्ट करने का यह तरीका बताया है। पूरे यूट्यूब पे देख सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर हम शायद ही आपको मिलेगा कहीं पर। देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन जो है 2018 मेंस में भी आया है ये क्वेश्चन, और बहुत बार उसके बाद सिलेक्शन पोस्ट में सीजीएल प्री तक में आ चुका है ये क्वेश्चन, और मेंस तक में आ चुका है कई बार। करिए पॉज करके, क्या ये क्वेश्चन आपसे हुआ, तो करते हैं इस क्वेश्चन को। तैंतीस नंबर है, average वेट है चौहत्तर, तैंतीस नंबर का average वेट है चौहत्तर। पहला सत्रह का average वेट जो है, पहला सत्रह नंबर का average वेट है बहत्तर पॉइंट आठ। तो हम देख रहे हैं average से कम है, average से बहत्तर पॉइंट आठ जो है, चौहत्तर average है उससे कम है। कितना कम है तो घटाएंगे, चौहत्तर में से बहत्तर पॉइंट आठ को घटाएंगे तो कितना आएगा, डेविएशन निकाल रहे हैं हम लोग, तो एक पॉइंट दो कितना आएगा, एक पॉइंट दो, ठीक है। और लास्ट सत्रह का average है सतहत्तर पॉइंट दो, ये average से ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, ज़्यादा है तो प्लस करेंगे, तीन पॉइंट दो ज़्यादा है, तो average में ये डेविएशन आएगा। तो सम में कितना डेविएशन आएगा, टोटल कितना नंबर है पे देख रहा है सत्रह सत्रह नंबर का बात कर रहा है सत्रह, तो ये दो इंटू सत्रह चौंतीस का डेविएशन आ जाएगा, प्लस चौंतीस का। अब देखिए ध्यान से, सत्रह और सत्रह टोटल चौंतीस नंबर हो जाता है, लेकिन ये तैंतीस नंबर ही है। तो यदि तो आपसे पूछा जाता सेवनटीन्थ नंबर, तो हम चौहत्तर में चौंतीस को जोड़ देते तो एक सौ आठ आ जाता, लेकिन ये सेवनटीन्थ नंबर नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि जो ये जो नंबर है सेवनटीन्थ नंबर को हम लोग एक्सक्लूड कर दिए, मतलब हटा दिए, तो average पे क्या फर्क पड़ेगा, कितना हो जाएगा average. तो सत्रहवां नंबर तो ज़्यादा है, यदि average से ज़्यादा वाला बंदा जाता है तो average में नुकसान होता है, मतलब average कम होता है। कितना कम होगा, एक बंदा चला गया, तैंतीस था, एक चला गया, तो कितना हो गया बत्तीस, इतना का नुकसान हो जाएगा। सत्रह बाई सोलह, इसको करेंगे सॉल्व तो सोलह वन जा सोलह, एक बचा एक पर जीरो, दस नहीं लगेगा, सोलह छः छियानवे, लगभग इतना आएगा, zero point one point zero six. इसको राउंड ऑफ करेंगे तो वन पॉइंट वन भी कह सकते हैं। और चौहत्तर हम average माने थे, टोटल सबका वेट कितना था, चौहत्तर था, सबका वेट कितना था चौहत्तर, चौहत्तर में से कितना कम कर देंगे, वन पॉइंट वन average कम कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बहत्तर पॉइंट नाइन। घटाने तो आता होगा शायद, नहीं आता है, करिए बहत्तर पॉइंट नाइन और बहत्तर पॉइंट नाइन ही क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आया, क्वेश्चन समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, डेविएशन कंसेप्ट जरूर आना चाहिए, नहीं आता है तो आपको करने में टाइम लग सकता है क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैं सारा क्वेश्चन जो है डेविएशन से करता हूँ, देख लेता हूँ डेविएशन कितना का आ रहा है। Average weight of certain number is बहत्तर, कुछ नंबर का average वेट बहत्तर है। दस स्टूडेंट जिसका वेट अठहत्तर के जी average वेट था वो छोड़ के चला गया। अब बताइए average से ज़्यादा वाला बंदा छोड़ के जा रहा है तो average कम हो जाएगा। कितना कम हो जाएगा? तो बहत्तर था अठहत्तर हो गया, मतलब average से कितना ज़्यादा वाला लड़का चला गया, छः ज़्यादा वाला लड़का चल गया। कितना लड़का में? दस लड़का में, तो दस छः के साठ एक्स्ट्रा चला गया, तो साठ average सम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। चार स्टूडेंट आ गया जिसका average वेट अस्सी के जी है, तो average से ज़्यादा वाला बंदा आया तो फायदा होगा। कितना का फायदा होगा? तो बहत्तर average था अस्सी हो गया, मतलब आठ, एक बंदा आठ ज़्यादा लेके आ रहा है, average से एक बंदा आठ ज़्यादा लेके आ रहा है, तो चार बंदा आठ चार जा बत्तीस ज़्यादा लेके आएगा। तो डेविएशन देख रहे हैं तो हमको आ रहा है माइनस ट्वेंटी एट का घटाएंगे तो माइनस ट्वेंटी एट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जो average जो है कम जाएगा। कितना है सम, यदि अट्ठाईस कमा तो average कितना कम रहा है, जीरो पॉइंट सेवन, तो जीरो पॉइंट सेवन से भाग दे देंगे तो नंबर आ जाएगा। average सम बटे average कर देते हैं तो नंबर आ जाता है, सम बटे average बराबर क्या आ जाता है, नंबर। पॉइंट उड़ाएंगे जीरो डालेंगे, सात चौके अट्ठाईस, चालीस। ये चालीस बस ये बता रहा था average जो है कम जाएगा, समझ गई, माइनस जो बता रहा था इसका कोई यूज नहीं है। चालीस मतलब अब जो बंदा फाइनल में जो बंदा है वो चालीस है फाइनल में, लेकिन पूछ रहा है कि जो इनिशियल में कितना था, फाइनली पूछता है लास्ट में कितना बंदा हो गया है, कितना लड़का है, तो बोल देते हैं हम चालीस। लेकिन दस स्टूडेंट आ गया और चार चला गया, दस आया सॉरी दस गया चार आया, तो छः स्टूडेंट का हमको नुकसान ही होगा। जैसे पहले दस आया और चार चला गया तो छः का नुकसान हो जाएगा, तो चालीस अभी है तो छः का नुकसान हो गया था, तो टोटल इनिशियल में कितना होगा होगा छियालीस। देख सकते हैं छियालीस में से दस गया छत्तीस और फिर चार आ गया चालीस, चालीस हो गया कि नहीं? तो शुरू में कितना बंदा था छियालीस, और छियालीस इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आज इतना ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक और तीन चार क्वेश्चन लेकर आऊँगा जो average का मोस्ट अच्छा क्वेश्चन माना जाता है या टफ क्वेश्चन कह सकते हैं माना जाता है, जो बहुत सारे बच्चों से नहीं होता है। ये क्वेश्चन सब आपको तैयारी में बहुत आगे लेके जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। नहीं आया है समझ तो एक बार रिपीट करके देखिए, जरूर समझ में आएगा। धन्यवाद।